Hello everyone, I am khushbu singh, welcome to my channel srishti study channel. तो फ्रेंड्स, आज के हम वीडियो में जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, जो कि हाल ही में जो है चेंज हुआ है, new education policy 2020 analysis. ये जो है आज का हमारा टॉपिक है, जो कि नई शिक्षा नीति 2020 का जो है असर क्या होगा हमारे इंडिया में, तो वही डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या चेंज किया गया है। तो आज हम ये डिस्कस करेंगे कि कैसे स्टूडेंट कंट्री डेवलपमेंट के ऊपर असर होगा, जो कि 34 इयर्स के बाद जो है बदली हुई है। आफ्टर थर्टी फोर इयर्स बाद जो है ये चेंज किया गया है। और इसके पहले क्या था, आफ्टर थर्टी फोर ईयर्स पहले क्या था कि 1968 में जो है आई थी इंडिया की पहली एजुकेशन पॉलिसी, जो कि इंदिरा गांधी गवर्नमेंट पे थी। और सेकेंड जो पॉलिसी थी 1986 ईस्वी में आई थी, जो कि राजीव गांधी गवर्नमेंट पे थी। ओके, जिसे जो है 1992 में पी वी नरसिम्हा राव के जो है गवर्नमेंट ने जो है इसे क्या किया था, मॉडिफाई किया था। ओके, तो नई शिक्षा नीति में जो है अहम बदलाव क्या हुआ है, तो अहम बदलाव ये हुआ है हमारा कि नो लैंग्वेज बैरियर, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि नई, इस नई पॉलिसी में जो है लैंग्वेज बैरियर जो है ख़त्म कर दिया गया है पूरी तरह से। ओके, इसे जो है ख़त्म कर दिया जा रहा है, क्योंकि अब जो है क्या होगा कि फिफ्थ क्लास तक ज़रूरी नहीं है कि आपको हिंदी या इंग्लिश पढ़ना होगा, आप अपनी जो है रीजनल लैंग्वेज अपने मदर टंग में जो है पढ़ सकते हैं, इसमें कोई जो है आपको बाध्य नहीं है, आप अपने मन से जो है सब्जेक्ट चुन सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा कहा जाएगा कि चेंज किया गया है। तो चलिए इसके बारे में जो है कुछ खास बातें पढ़ लेते हैं कि क्या है। तो 34 ईयर साल बाद जो है शिक्षा नीति में तो बदलाव हुआ है, और जो है इसके पहले क्या था वो तो पढ़ लिए कि 1968 में जो है इन, इ, इ, इंडिया की जो है पहली एजुकेशन पॉलिसी आई थी इंदिरा गांधी गवर्नमेंट में, और सेकेंड पॉलिसी जो आई थी 1986 ईस्वी में आई थी। और जो है 1992 में जो है पी वी नरसिम्हा राव की गवर्नमेंट ने क्या किया था, इसे मॉडिफाई किया था 1992 ईस्वी में। अब जो है 34 ईयर बाद जो है क्या परिवर्तन हुआ है कि 10वीं बोर्ड को जो है ख़त्म कर दिया गया। 10वीं बोर्ड को जो है पूरी तरह से क्या कर दिया गया है, ख़त्म कर दिया गया है, और एम फिल भी जो है कर दिया जाएगा बंद। ओके, और क्या हुआ है कि मानव संसाधन मंत्रालय अब होगा शिक्षा मंत्रालय, यानी कि मानव संसाधन मंत्रालय जो था अब उसे जो है शिक्षा मंत्रालय में कन्वर्ट कर दिया गया है। अब जो है मानव संसाधन मंत्रालय जो है शिक्षा मंत्रालय में परिवर्तन हो गया है, चेंज हो गया है। तो ये जो है बहुत ही बड़ा चेंज हुआ है कहा जाएगा, और अच्छा ही चेंज है। नई शिक्षा नीति के तहत अब जो है 5वीं तक के छात्रों को मातृभाषा, स्थानीय भाषा और राष्ट्रभाषा में ही पढ़ाया जाएगा। ओके, ये तो पढ़ें। और बाकी विषय चाहे वो अंग्रेजी ही क्यों ना हो, एक सब्जेक्ट के तौर पर जो है पढ़ाया जाएगा। ये कोई जो है आपको जो है कोई बात नहीं है कि आप ये अंग्रेजी सब्जेक्ट ले लो या इंग्लिश पढ़ो, हिंदी पढ़ो, आप जो है अपने अकॉर्डिंग आपको जिस सब्जेक्ट में रुचि है वो सब्जेक्ट लेके आप पढ़ सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छा चेंज कहा जाएगा कि किया गया है। ओके, तो अब क्या है कि जैसे कि है कि शिक्षा नीति में बड़े बदलाव हुए हैं। टेन प्लस टू की जगह five plus three three, five plus three plus three four pattern पर होगी पढ़ाई, यानी कि टेन प्लस टू की जगह अब क्या होगा, five three three four pattern पर जो है स्टडी की जाएगी। तो इस शिक्षा नीति में जो है ये बड़े बदलाव क्या हुए हैं कि 9वीं से 12वीं तक सेमेस्टर सिस्टम होगा, और जो है वही कॉलेज की डिग्री जो है कि तीन और चार साल की होगी। तो जो कॉलेज की डिग्री होगी तीन और चार साल की होगी, यानी कि बारहवीं को जो है ख़त्म करके five five three three four में डिवाइड कर दिया गया है। यानी कि कक्षा नौ से लेकर कक्षा बारह तक चार साल का जो समय है उसमें बच्चा सेमेस्टर वाइज पढ़ाई करेगा। यानी कि अब कोई भी बच्चा कोई भी स्ट्रीम को ले सकता है, चाहे बारहवीं का बच्चा आर्ट्स का लेना चाहे, मैथ्स लेना चाहे या बायो लेना चाहे, और मैथ का जो है अपना मतलब कोई भी सब्जेक्ट चूज कर सकता है अपने अकॉर्डिंग, अपना जो है रुचि के हिसाब से ले सकता है। तो पहले हम जो है ट्वेल्थ के बाद स्ट्रीम चेंज करते थे कि बायो लेना है या मैथ लेना है, तो अब ऐसे कोई बात नहीं है, आप कोई भी सब्जेक्ट अपने पसंद से ले सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा कहा जाएगा। यानी कि जो है क्या होगा कि ग्रेजुएशन के पहले साल पर जो है सर्टिफिकेट, दूसरे साल पर डिप्लोमा और तीसरे साल में जो है ए, क्या होगी, डिग्री मिलेगी। अब जो है चुन सकेंगे मनपसंद विषय। और स्कूलों से जो है स्ट्रीम सिस्टम खत्म और आर्ट्स का छात्र बायोलॉजी की भी पढ़ाई कर सक, सकेगा, क्योंकि उसको रुचि है बायोलॉजी में। तो, तो था ना पहले बाध्यता कि आप जो अगर आर्ट्स के सब्जेक्ट ले लिए तो आप बायो नहीं पढ़ सकते हो, मैथ नहीं पढ़ सकते हो, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है, वो सब बंद कर दिया गया है। आप जो है अपने मन से अपने रुचि के अकॉर्डिंग कोई भी सब्जेक्ट आप ले सकते हैं, कोई भी जो है अच्छा है आप ले सकते हो। ओके, अब क्या है कि व्यवहारिक ज्ञान में ज्ञान जो कि कक्षा छः से सीख सकेंगे कंप्यूटर कोडिंग। अब कक्षा छः से जो है कंप्यूटर से कोडिंग को जो है सिखाया जाएगा। अब स्टूडेंट को जो है एम फिल नहीं करना होगा, बल्कि एम ए के छात्र अब सीधे जो है पी एच डी कर सकेंगे, जो कि अच्छा है, बात अच्छी बात है। स्कूलों उच्च शिक्षा संस्थानों में संस्कृत को बढ़ावा देंगे। हर कॉलेज में संगीत, कला, साहित्य बढ़ा बढ़ाया जाएगा, पढ़ाया जाएगा। ओके, ये पहला ऐसा नहीं था कि जो है हर कॉलेज में संगीत, कला, साहित्य को जो है पढ़ाया जाता था, जो कि अब ये जो है पढ़ाया जाएगा, वो जो कि अच्छा है। जिस बच्चों को जिसमें रुचि होगा वो अपना करेगा। ये ज़रूरी नहीं है कि स्टडी में ही हो, उसको संगीत में है तो संगीत में पढ़ेगा और और जो है जो भी है वो अपना अच्छा करेगा। तो निश्चित फीस से ज़्यादा फीस नहीं ले पाएंगे। तो अब जो है ये भी अच्छा कर दिया गया कि निश्चित फीस से ज़्यादा फीस नहीं ले पाएंगे, जिससे जो है गरीब के बच्चों के लिए भी जो है ये कोई बड़ी बात नहीं होगी, वो भी अपना कर सकता है इजली। तो इस जो है निश्चित फीस से ज़्यादा फीस नहीं ले पाया जाएगा, ये भी अच्छा है। तो अब क्या होगा कि जैसे क्या था कि जो है मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन क्या था कि मतलब इसका मतलब यह था कि जो कई सालों से जो है बच्चों में देखते आए हैं कि साइंस आर्ट्स के बीच में वो जो था कि मतलब स्टूडेंट जो है फिजिक्स के साथ आर्ट्स का कोई सब्जेक्ट नहीं ले सकता है, बट अब ऐसा ऐसा कुछ नहीं है, आपको जो जिस सब्जेक्ट में रुचि है वो सब्जेक्ट आप ले सकते हैं, इसके लिए आप फ्री हैं। तो ये बहुत ही अच्छा चेंज कहा गया जाएगा। और इससे क्या होगा कि this will be improve, क्या होगा, क्रिटिकल थिंकिंग इम्प्रूव होगा, क्रिएटिव थिंकिंग इम्प्रूव होगा, कम्युनिकेशन इम्प्रूव होगा और डिज़ाइन सेंस जो है इम्प्रूव होगा, जो कि बहुत ही। तो ये इस Education policy के कुछ पॉइंट्स थे जो सब, जो सबको जो है पता होना चाहिए। तो ये जो है आज को तो पता ही है कि education is the future. Education अगर नहीं रहेगा तो कुछ भी नहीं है, और अगर एजुकेशन सही है तो सब कुछ सही है। एजुकेशन का जो है जीवन में बहुत ही बड़ा रोल है। तो ये कहते हैं ना कि एजुकेशन अगर आप मतलब आप में अगर शिक्षा है तो आप कोई भी काम कर सकते हो, मतलब बहुत ही अच्छा बात है, बहुत ही अच्छी चीज़ है एजुकेशन। तो एजुकेशन को बहुत बड़ा दर्जा मिला है, तो एजुकेशन जो है शिक्षा लेना बहुत ही ज़रूरी है। एजुकेशन इज़ द फ्यूचर, बस यही है। तो आज जो है हमारा यही था। ओके, तो आज ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट था, इसलिए हमने सोचा कि आज जो है इसको डिस्कस कर देना चाहिए कि जो जो हमारे बदलाव हुए हैं अभी फ़िलहाल। ओके, तो ठीक है, आज तक इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you for watching my video. और जो है एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आपको सेशन पसंद आया है तो please like share and subscribe कर दिया कीजिए, क्योंकि आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो अच्छा नहीं लगता है। ओके, तो अगर आपको सेशन पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Okay, thank you, thank you so much.